नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी YouTube channel Prakash edutech में। जिन छात्रों का भी फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी यानी कि डीडब्ल्यू ऑफिस की तरफ से वेरीफाई हो चुका है, उन छात्रों का सवाल है कि सर हमारा पैसा कब आएगा। अब उन छात्रों की कैटेगरी में अलग अलग छात्र हैं, जैसे कि कुछ कक्षा नौवीं दसवीं के हैं तो कुछ ग्यारहवीं बारहवीं और कुछ ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के भी बच्चे हैं जिनका फॉर्म वेरीफाई हुआ है और वो छात्रवृत्ति कब तक आएगा इसकी जानकारी लेना चाह रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको वही बातें मैं बताऊंगा कि जिनका फॉर्म वेरीफाई 10 मार्च तक हो जाता है उनकी छात्रवृत्ति कब तक आएगी, और अगर आपका भी फॉर्म अभी तक पेंडिंग या फिर करेक्शन आपने किया है तो कल आपका वेरीफाई हो जाएगा कल तक। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, सारी चीज़ों को बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या पहली बार वीडियोस को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करिए, जिससे कि आने वाले समय में कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो चलिए देरी किस बात की, वीडियो को शुरू करते हैं। और आपको तो यहाँ पे इंस्टाग्राम पे भर भर के छात्र मतलब लगातार भेज रहे हैं कि ताबड़तोड़ जो है डेली छात्रों का स्टेटस जो है वो डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई हो रहा है। अलग अलग छात्रों का आप देख सकते हैं, जैसे कि ये डिप्लोमा का छात्र है, अभी इसके पहले वाले वीडियो में दिखाया था वो बीएससी का था, उसके पहले वाले में दिखाया था वो बीटेक का था। तो अलग अलग छात्रों का फॉर्म जो है वो वेरीफाई हो रहा है। तो अब सवाल आता है कि सर हमारा फॉर्म तो वेरीफाई हो गया, पैसा कब आएगा? तो देखो, पैसा भी आपको मार्च में ही मिलना है, यानी कि आपका फॉर्म मार्च में वेरीफाई हुआ और इसी महीने में आपको पैसा भी मिलना है। तो जो भी छात्र कक्षा बारहवीं के ऊपर हैं, यानी कि ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के बच्चे हैं, उनकी छात्रवृत्ति 22 मार्च 2024 से लेकर 31 मार्च 2024 तक भेजी जाएगी उनके खाते में। ये चीज़ समझ गए? मैं आपको लास्ट डेट बता रहा हूँ ये कि 31 मार्च तक आप लोगों को हर हाल में पैसा जो है वो आपके खाते में पहुंच जाएगा, मिल जाएगा। देखो क्या है कि 22 तारीख से लेकर 31 मार्च तक पैसा आपके खाते में भेजा जाएगा। वहीं जो कक्षा नौवीं दसवीं और ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र हैं, उन बच्चों का पैसा 22 मार्च के पहले तक, यानी कि 15 मार्च से 22 मार्च के बीच में इन छात्रों का पैसा भेजा जाएगा और 22 से 31 के बीच में यूजीपीजी के छात्रों का पैसा भेजा जाएगा। तो अब पैसा किनका भेजा जाएगा? जिनका फॉर्म वेरीफाइड है। अगर आपका फॉर्म वेरीफाइड है तो आपका भी पैसा भेजा जाएगा। जो डेट मैंने आपको बताई है उसको आप अपने जहन में रख लो, उसी डेट के अप्रॉक्स में लगभग छात्रों की छात्रवृत्ति हर साल भेजी जाती है। इस बार भी भेजी जाएगी, इस बार के समय सारणी के हिसाब से। चलो अब तो बात करते हैं कि किनका क्या होगा, कैसे क्या। अब आपको चलिए बताते हैं स्टेटस कहाँ से देखना है कि आपका फॉर्म वेरीफाई हुआ कि नहीं। scholarship का स्टेटस देखना है तो आपको गूगल या क्रोम पर C M help dot in type करके सर्च कर देना है। जैसे आप टाइप करके सर्च करोगे पहला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ से आप UP scholarship status 2023-24, बहुत ही ट्रस्टेड वेबसाइट है, without any bug without any issue आप यहाँ से बेहद आसान तरीके से अपना नवीनतम स्टेटस देख सकते हैं कि आपके फॉर्म को वेरीफाई किया गया कि रिजेक्ट किया गया।
सिंपल सा जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी फॉर्म और registration number, date of birth, password डाल के, कैप्चा डाल के सबमिट कर देना है और अपना स्टेटस देख लेना है। स्टेटस देखकर इंस्टाग्राम पे मेरे को सेंड करो, मैं आपको उसका जवाब भी। बहुत ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जिनका फॉर्म पेंडिंग है या फिर उन्होंने करेक्शन किया है लेकिन अभी तक उनका फॉर्म वेरीफाई नहीं हुआ है डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से। तो उन छात्रों के लिए मैं बता दूं कि जिन भी बच्चों का फॉर्म अभी तक डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई नहीं हुआ है उनको बहुत हताश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी भी चार दिन का वक्त बचा हुआ है और मुझे पूरा उम्मीद है कि अगले दो दिनों के अंदर सभी छात्रों के फॉर्म पर अंतिम निर्णय ले लिया जाएगा, यानी कि या तो आपका फॉर्म वेरीफाई कर दिया जाएगा या तो रिजेक्ट अगले दो दिनों के अंदर। चूँकि लास्ट डेट बारह तारीख तक का है आखिरी मौका, लेकिन फिर भी जो जानकारी है, जो बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। अब इसमें क्या है कि जिनका डाटा अधिकारियों को मिलेगा डीडब्ल्यू को एनआईसी से, उनका फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा। अब जिनका डाटा अनअवेलेबल रहा यानी कि अनुपस्थित रहा, नहीं मिला समय से, तो उन छात्रों के फॉर्म को फ़ौरन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और अगर एक बार आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया तो फिर आपकी scholarship इस सत्र में तो नहीं ही आएगी, समझ गए? क्योंकि इस सत्र में फिर scholarship आने की जो संभावनाएं हैं वो न के बराबर हो जाएंगी। बाकी का कोई डाउट होता है तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, ज़रूर से पूछ लेना। और चैनल को सब्सक्राइब कर दो सभी बच्चे, जितने लोग देख रहे हो सब्सक्राइब कर दो। अड़तीस हज़ार लोग की फैमिली कंप्लीट हो जाएगी, सिर्फ सत्तर सब्सक्राइबर चाहिए। तो जितने लोग नहीं किए हो फटाफट से कर दो, आज ही हो जाएगा। चलो धन्यवाद, जय।